हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आज बना रखी है मैंने Tedu की सब्जी। दोस्तों कितनी बढ़िया और कितनी लाजवाब लग रही है। तो दोस्तों कुछ लोग तो ये भी सोच रहे होंगे कि ये Tedu है क्या चीज़। तो दोस्तों Tedu उत्तराखंड में पाया जाता है जंगलों में, और ये सर्दियों के टाइम पे पाया जाता है। और आज तो दोस्तों अगर आप भी मेरी रेसिपी के हिसाब से अगर आप Tedu की सब्ज़ी बनाना चाहते हैं तो कृपया वीडियो पूरी देखें। तो चलो दोस्तों बनाना स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये लिया है मैंने जंगल से निकाल के Tedu, आप देख सकते हैं, और ये मैंने साफ धो दिया है। और दोस्तों इस पे मिट्टी और छोटे छोटे पत्थर बहुत ही मात्रा में होते हैं। तो दोस्तों चलो इसको हम अब पतीले में डाल देंगे बॉईल करने के लिए। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, और ये हमने पतीले में डाल दिया है। तो पतीले में डाल दिया है। अब इसमें आप पानी डालेंगे। और दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें हमने पानी डाल दिया है। अब इसको हम बॉईल करने के लिए रख देंगे। तो चलो दोस्तों इसको चूल्हे में रखते हैं, और ये हमने चूल्हे में रख दिया है। अब इसको अच्छे से हम बॉईल करेंगे। और बॉईल करने का जो इसका तरीका है, लगभग लगभग जैसे हम लोग आलू करते हैं बॉईल, उसी तरीके से इसको हमने बॉईल करना है। तो दोस्तों मैंने इसको 10 मिनट तक बॉईल किया है और ये हमारा परफेक्ट बॉईल हो चुका है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों। तो चलो दोस्तों अब इसको हम नीचे निकाल देंगे और इसको छान लेंगे। इसको हम धीरे धीरे करके निकाल देंगे और निकालने के बाद अच्छे से एक बार फिर से धो लेंगे इसको। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कितना बढ़िया लग रहा है अभी बॉईल होने के बाद। अब इसको दोस्तों हम काटेंगे, और मैंने कुछ काट रखा है और कुछ काट रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, आप चाहे तो छोटे छोटे पीस भी कर सकते हैं और बड़े बड़े भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और दोस्तों जो ये Tedu की सब्जी है तो ये उत्तराखंड के पहाड़ी इलाकों में पाई जाती है और बहुत ही टेस्टी होती है। आप देख सकते हैं दोस्तों कितना अच्छा लग रहा है अभी काटने के बाद। तो चलो दोस्तों अब बनाना स्टार्ट करते हैं। ये ली मैंने कढ़ाई, और कढ़ाई को हम अच्छे से पहले गर्म करेंगे। अब डालेंगे इसमें हम तेल।
और ये हमने तेल डाल दिया है। अब इसके बाद इसमें डालेंगे हम ड्राई रेड चिल्ली, कटी हुई लाल मिर्च, और अच्छे से इसको ब्राउन कर देंगे, तब जाके हमारा अच्छा फ्लेवर हमारे तेहडू में आएगा। आप देख सकते हैं दोस्तों। इसके बाद मैंने डाला इसमें जीरा, और जीरे को भी अच्छे से ब्राउन कर देंगे। और जीरा हमारा ब्राउन हो रहा है दोस्तों। इसमें डालेंगे हम कटा हुआ बारीक प्याज, और प्याज को भी हम अच्छे से भून देंगे। प्याज को हमें तब तक पकाना है जब तक हमारा प्याज पूरा ब्राउन ना हो जाए, तब जाके हमारा अच्छा फ्लेवर आएगा। प्याज को हम अच्छे से भूनेंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, अब पहले से हमारा प्याज काफ़ी ब्राउन हो चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे दोस्तों हम जिंजर गार्लिक का पेस्ट, अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों। और ये हमने पेस्ट डाल दिया है और पेस्ट को भी अच्छे से भून देंगे। और अब इसमें हल्दी ऐड करेंगे। और ये हमने हल्दी डाला और हल्दी को भी अच्छे से भून देंगे। और ये डाला हमने मिक्स मसाला, और मिक्स मसाले के बाद और किचन किंग, और किचन किंग मसाले को भी हम अच्छे से भून देंगे। और इसके बाद डालेंगे दोस्तों इसमें हम फलन, जो हमारे पहाड़ों में बहुत ही अच्छा खड़े मसाले के तौर पे पाया जाता है, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है फलन का, तो हमने इसमें भी फलन डाल दी है। अब इसके बाद डालेंगे दोस्तों इसमें हम धनिया के डंठल, और इसको भी अच्छे से भून देंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों। और ये हमारी ग्रेवी तैयार है दोस्तों। अब डालेंगे हम इसमें बॉईल किया हुआ Tedu. आप देख सकते हैं दोस्तों, धीरे धीरे करके हम सारा Tedu डाल देंगे और इसको भी अच्छे से मिलाते रहेंगे। दोस्तों आंच अब कम रखनी है, नहीं तो हमारा मसाला जल जाएगा। तो दोस्तों अच्छे से इसको मिलाएंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कितना बढ़िया लग रहा है। दोस्तों लाइक और कमेंट्स और सब्सक्राइब दोस्तों ज़रूर करना अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी तो। दोस्तों देख सकते हैं आप कितना बढ़िया लग रहा है अभी। और इसमें हम नमक डालेंगे।
आप देख सकते हैं दोस्तों, और अच्छे से मिलाएंगे, बढ़िया तरीके से मिक्स करते रहेंगे दोस्तों, जिससे कि हमारी ग्रेवी तेहडू पे अच्छे से मिल जाए। आप देख सकते हैं दोस्तों, और पहले से काफ़ी और ड्राई हो चुका है। और आंच धीरे रखें, ज़्यादा नहीं रखें, मसाला जल जाएगा हमारा, क्योंकि हमने इसमें आप पानी ऐड नहीं किया है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है। अब इसमें ऐड करेंगे दोस्तों हम हरा लहसुन के पत्ते। आप देख सकते हैं बढ़िया फ्लेवर आएगा। और बारीक कटा हुआ धनिया, और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको भी बढ़िया से मिक्स कर देंगे दोस्तों। तैयार हो गई है हमारी Tedu की सब्ज़ी, आप देख सकते हैं। तो चलो दोस्तों इसको हम अब एक बड़े प्लेट में डालेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितना बढ़िया और कितना लाजवाब लग रहा है हमारे Tedu की सब्ज़ी। तो दोस्तों अगर आप भी इसी रेसिपी के साथ बनाना चाहते हैं तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स करें। मेरी रेसिपी कैसी लगी आपको। इसको पूरा हम प्लेट में डाल देंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों कितना बढ़िया कलर आया है हमारा Tedu का, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों अब इसमें ऊपर से डालेंगे हम धनिया, आप देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों कैसी लगी हमारी रेसिपी, प्लीज़ एक बार कमेंट करके बता देना। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में।